नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही YouTube channel star rides पर। तो दोस्तों आज आपके सामने खड़ी है इंडिया की पहली Bi-fual Pickup Truck जो कि चलती है सीएनजी से भी और पेट्रोल से भी। इसका नाम है Tata Intra V20 और इसमें एक और मॉडल आता है जो कि गोल्ड के नाम से आता है, उसमें आपको ज़्यादा Payload मिल जाता है और कई सारे फीचर भी ज़्यादा मिल जाते हैं। और सामने खड़ी है जो नॉन एसी में है, अगर आप लेना चाहो तो एसी भी ले सकते हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इस गाड़ी का फुल डिटेल रिव्यू करेंगे, जानेंगे दो हज़ार चौबीस में आपको कितने फीचर्स, Payload, Mileage, स्पेसिफिकेशन व गाड़ी से जुड़ी ए टू जेड इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखना और वीडियो पसंद आए तो Please Like जरूर से कर देना। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे घंटी को प्रेस करें। तो दोस्तों चलिए बिना किसी देरी के वीडियो की शुरुआत करते हैं। गाइस गाड़ी के फ्रंट लुक वाइज देखें तो फ्रंट का लुक काफ़ी बढ़िया लगता है। जब से टाटा की इंट्रा सीरीज आई है तब से काफ़ी शानदार गाड़ी का लुक है और सबको पसंद आता है। सामने आपको मिलते हैं काफ़ी बड़ी विंडशील्ड जिससे आपकी विजिबिलिटी बढ़िया रहे और साथ ही इसको क्लीन करने के लिए यहाँ आपको डबल वाइपर दिए हुए हैं डबल वॉशर जेट के साथ में। और गाड़ी की टॉप स्पीड रहने वाली है 80 किलोमीटर प्रति घंटे की। और दोस्तों गाड़ी सीएनजी है तो यहाँ आपको मिलता है सीएनजी का स्टिकर। और दोस्तों अगर आपको किसी भी टाइम किसी भी प्रकार की हेल्प चाहिए तो यहाँ दिया हुआ है टाटा का टोल फ्री नंबर, जिस पर आप किसी भी टाइम फ़ोन लगा के पूछ सकते हो और जानकारी ले सकते हो। बाकी दोस्तों ये है गाड़ी का फ्रंट लुक, अगर आप लेना चाहो तो और भी कलर ले सकते हो, आपको ऑप्शन मिल जाता है। और इसके सेंटर में देखने को मिलेगा आपको टाटा का लोगो जो कि दिखने में काफ़ी शानदार लगता है, आप चेक कर सकते हो। और इसके दोनों तरफ आपको मिलता है काफ़ी शानदार ये क्रोम वर्क। जस्ट इसके पास ही दिया हुआ है इंट्रा पिकअप की बेजिंग और कंपनी खुद बोलती है भाई ये पिकअप है, छोटी गाड़ी नहीं है, पूरी पिकअप है ये। और जस्ट इसके इस साइड देखने को मिलती है आपको वी ट्वेंटी की बेजिंग। गाड़ी का नाम है Tata Intra V twenty pickup. और दोस्तों कुछ इस टाइप से यहाँ आपको मिलती है गाड़ी की हेडलाइट जो कि फुली हेलोजन लाइट है सिंगल चैम्बर में। ऊपर आपको मिलते हैं इसके इंडिकेटर और बाकी आप चेक कर सकते हो गाड़ी का लुक। यहाँ आपको मिलती है सिल्वर फिनिश में ये ग्रिल और सेफ्टी के लिए यहाँ दिया हुआ है रिफ्लेक्टर टेप और यहाँ आपको मिलता है रिफ्लेक्टर और नीचे आप लगा सकते हो फॉग लैंप। और साथ ही यहाँ आपको मिलते हैं काफी शानदार क्रोम की ये डिजाइन जिससे लुक और भी ज्यादा इनहेंस हो जाता है। यहाँ दिया हुआ है एक सिंगल हॉर्न और यहाँ आपको मिलता है टोइंग हुक लगाने के लिए स्पेस, यहाँ पर आप लगा सकते हो। और साथ ही सेफ्टी की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है काफी शानदार मजबूत ये चेचिस और ये बीच में आपको क्रॉस मेंबर मिल जाता है जिससे ड्राइवर की सेफ्टी काफी बढ़िया रहती है। और गाइस बात करते हैं गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की, तो दोस्तों काफी बढ़िया गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है करीब एक सौ पिचहत्तर एम एम का, जो काफी अच्छा है। आप इससे उबड़ खाबड़ रास्तों पर कच्चे पक्के हर प्रकार की सड़क पर गाड़ी को चला सकते हो। और गाइस ये चेक करो गाड़ी का साइड प्रोफाइल कुछ इस टाइप से है और यहाँ आपको मिलती है सीएनजी की बेसिंग जो कि ग्रीन कलर में है और ऊपर आपको मिलता है कुछ इस टाइप से आउटसाइड मिरर, काफी छोटी साइज में है लेकिन इससे आपका काम हो जाएगा। कार लाइक यहाँ आपको मिलता है कुछ इस टाइप से डोर हैंडल जो कि बहुत ही स्मूथ ओपन हो जाते हैं। और गाइस अब बात करते हैं गाड़ी के टायर, सस्पेंशन और इसके ब्रेक की। तो यहाँ आपको मिलती है सीएट कंपनी के टायर और इनकी साइज है एक सौ आर चौदह चौदह इंच के आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और आगे की तरफ डिस्क ब्रेक दिए हुए हैं और पीछे आपको मिलते हैं ड्रम ब्रेक। और वहीं बात करते हैं गाड़ी के सस्पेंशन की, तो यहाँ आपको मिलता है सेमी इलेक्ट्रिकल लीफ सस्पेंशन, मतलब पट्टे कमाने का आपको सस्पेंशन मिल जाता है जो काफ़ी मजबूत होता है। और गाड़ी की स्टेबिलिटी के लिए यहाँ आपको मिलता है एंटी रोल बार सिस्टम, जिसकी सहायता से गाड़ी की स्टेबिलिटी काफ़ी बढ़िया रहती है, गाड़ी ज़्यादा झोल नहीं मारती है। और दोस्तों यहाँ पर प्लेसमेंट की गई है गाड़ी की बैटरी जो कि एक्साइड कंपनी की है और ये 12 वोल्ट पर काम करती है। बाकी दोस्तों ये चेक कर सकते हो गाड़ी का पीछे से केबिन, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो थोड़ा बाहर निकला हुआ है ताकि केबिन में अच्छा स्पेस बन जाए, जैसा कि टाटा की एलपीटी सीरीज में आता है। यहाँ आपको मिलता है एक स्लाइडिंग विंडो। दोस्तों ये चेक करो गाड़ी का साइड प्रोफाइल। बात करते हैं गाड़ी के व्हील बेस के, मतलब अगले टायर से पिछले टायर की दूरी है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको गाड़ी में व्हील बेस मिलता है चौबीस सौ पचास एम एम का, जो काफ़ी बढ़िया है। और इसी के साथ गाड़ी की ओवरऑल लेंथ है चार हज़ार चार सौ साठ एम एम की। बात करते हैं गाड़ी के Payload और जीवीडब्ल्यू की, तो दोस्तों गाड़ी का जीवीडब्ल्यू है बाईस सौ पैंसठ किलोग्राम का और गाड़ी से आपको Payload मिलता है एक टन का। एक हज़ार किलो आप गाड़ी के अंदर लोड कर सकते हो। और इतने Payload को लोड करने के लिए आपको स्पेस मिलता है करीब नौ फीट के लंबाई के साथ में डाला, जिसकी लंबाई है आठ फीट आठ इंच की और चौड़ाई रहती है इसकी पाँच फीट तीन इंच की। तो दोस्तों अच्छा खासा गाड़ी का Payload है और अच्छा खासा गाड़ी का लोड बॉडी एरिया है। अगर आपको ज़्यादा बड़ा लोड बॉडी चाहिए और ज़्यादा आपको Payload चाहिए तो आप इंट्रा गोल्ड भी ले सकते हो, जिसमें आपको 1200 किलो का Payload मिल जाता है। और बात करते हैं गाड़ी के फ्यूल टैंक कैपेसिटी की। दोस्तों यहाँ आपको मिलता है पेट्रोल टैंक जो कि पाँच लीटर की कैपेसिटी के साथ में है। इसको आप यूज़ कर सकते हो इमरजेंसी में, बाई चांस सीएनजी खत्म हो जाए तो आप पेट्रोल पर शिफ्ट करके गाड़ी को चला सकते हो और सीएनजी पंप पे ले जा सकते हो। और पेट्रोल टैंक के पास ही दिया हुआ है सीएनजी भराने के लिए नोजल, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो इसका प्रेशर वगैरह। इसी के साथ गाड़ी में आपको डबल सीएनजी सिलेंडर मिलते हैं, एक है जो पैंतालीस लीटर का है और उस साइड लगा हुआ है जो पैंतीस लीटर का है। डबल सीएनजी सिलेंडर है गाड़ी में और इन दोनों की कैपेसिटी बन जाती है 80 लीटर की। और साथ ही गाड़ी से माइलेज भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है, वो है 17 किलोमीटर प्रति लीटर का। तो दोस्तों गाड़ी का माइलेज भी काफ़ी बढ़िया है और अच्छी खासी इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। और ये माइलेज कंपनी द्वारा क्लेम किया गया है, ये डिपेंड कराएगा आपके लोड पर, ड्राइविंग पर और सड़क पर। और दोस्तों ये चेक करो गाड़ी का पीछे का टायर, यहाँ पर भी बिल्कुल सेम साइज में टायर है, एक सौ पैंसठ आर चौदह चौदह इंच के आपको ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, पर पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलते हैं और यहाँ पर आपको ये मड गार्ड मिल जाता है। बात करते हैं गाड़ी के सस्पेंशन की, तो यहाँ आपको मिलता है सेमी इलेक्ट्रिकल लीफ सस्पेंशन। इसको अपनी भाषा में बोले तो पट्टे कमाने का आपको सस्पेंशन देखने को मिलता है, जो काफी मजबूत है, आपको बढ़ाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। ये है गाड़ी का पीछे का लुक। यहाँ आपको मिलते हैं इंट्रा पिकअप की क्रोम में बेजिंग, नीचे आपको मिलता है रिफ्लेक्टर टेप और बीच में आपको मिलता है सीएनजी और टाटा का इम्बोजिंग। बाकी सेफ्टी वाइज यहाँ आपको मिलते हैं तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर, जो कि आप देख सकते हो तीन लगे हुए हैं पीछे। और बिल्कुल बेसिक से यहाँ आपको मिलते हैं टेल लैम्प जो कि हेलोजन में है। अगर आप इसमें टॉप मॉडल लेते हो एसी में तो वहाँ आपको एलईडी टेल लैम्प मिल जाते हैं जो कि काफ़ी शानदार लगते हैं। और यहाँ आपको मिलती है नंबर प्लेट लगाने के लिए स्पेस, ऊपर लाइट भी लगी हुई है।
और यहाँ पर माउंट किया गया है इसका स्पेयर व्हील, जिसको आप बहुत ही आराम से निकाल सकते हो, वापस फिट कर सकते हो अगर आपको ज़रूरत पड़े तो। और जैसे ही गाड़ी के इस साइड आते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एक सीएनजी सिलेंडर, जिसको हम पहले बता चुके हैं। और यहाँ दिया हुआ है इसका एयर फिल्टर, जिसको आपको टाइम टाइम पर क्लीन करवाना है। और दोस्तों यहाँ पर मुझे एक काफ़ी बढ़िया चीज़ लगी, वो है गाड़ी का स्पेस। यहाँ पर केबिन और लोड बॉडी के बीच में काफ़ी अच्छा खासा स्पेस है। और यहाँ दिया हुआ है इसका इंजन, जो कि डी I engine है और ये तीन cylinder का है। ग्यारह सौ निन्यानवे cc का आपको इसमें इंजन मिलता है। और ये एक बाई फ्यूल इंजन है जो कि चलता है सीएनजी से भी और पेट्रोल से भी। बात करते हैं गाड़ी के पावर की और टॉर्क की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको सीएनजी से पावर मिलती है तिरपन एचपी की और ये इंजन आपको टॉर्क निकाल कर देता है 95 nm का, पिचानवे nm का आपको टॉर्क दे देता है। और दोस्तों अगर आपकी गाड़ी में ज़्यादा लोड है और कहीं पर फंस जाए बाई चांस, जैसे कि फंस जाए या फिर कहीं पर ज़्यादा चढ़ाई आ जाए, वैसे तो गाड़ी की चढ़ाई लगने की क्षमता काफ़ी बढ़िया है, तीस परसेंट की इसकी क्षमता है, लेकिन कहीं पर फंस जाए तो आप चला सकते हो गाड़ी को पेट्रोल पर, जिससे आपको ज़्यादा पावर मिलेगी, ज़्यादा टॉर्क मिलेगा। तो ये आपको फ़ायदा होता है गाड़ी बाई फ्यूल होने का। तो दोस्तों काफ़ी बढ़िया चीज़ है ये भी। और अब चलते हैं गाड़ी के केबिन में और बात करते हैं बाकी के चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पर आपको मिलता है गाड़ी को लॉक करने के लिए स्विच और कुछ स्टेप से आपको मिलती हैं बिल्कुल सिंपल सी चाबियाँ डबल टाटा के लोगों के साथ में। और ऐसी कुछ यहाँ पर आपको गाड़ी की सीट मिलती है, काफ़ी कंफर्टेबल सीट है और काफ़ी लंबी चौड़ी है। और साथ ही इस सीट को कर सकते हो रिक्लाइन और आगे पीछे, इसमें आपको हाइट एडजस्टमेंट वाला नहीं मिलता है, लेकिन दो प्रकार से इसको एडजस्ट कर सकते हो। और साथ ही सीट के पीछे आपको देखने को मिलता है इसका जैक वगैरह। और ये है गाड़ी के एबीसी पेडल। बात करते हैं गाड़ी के क्लच की, तो यहाँ आपको मिलता है सिंगल प्लेट ड्राइव फंक्शन वाला क्लच, जो कि 200 सौ mm की डायमीटर के साथ में आता है। और फोर स्कोप के साथ में काफ़ी शानदार आपको स्टीयरिंग व्हील मिलता है। बीच में आपको मिलता है टाटा का लोगो और ये पावर स्टीयरिंग है, इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग मिल जाता है आपको, जो काफ़ी स्मूथ होता है। और स्टीयरिंग के पास से आपको मिलते हैं सारे लाइट्स के और उस साइड दिए हुए हैं वाइपर के कंट्रोल। और यहाँ दिया हुआ है सीएनजी से पेट्रोल करने के लिए स्विच, अगर सीएनजी खत्म हो जाए तो आप पेट्रोल पर शिफ्ट कर सकते हो, और जैसे सीएनजी फुल होती है आप सीएनजी पर शिफ्ट कर सकते हो। बाकी आपको स्विच मिल जाता है खाली और यहाँ से आप लाइट ऊपर नीचे कर सकते हो। और दोस्तों ये चेक करो गाड़ी का फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि दिखने में काफ़ी शानदार लगता है और बहुत ही ईजी इसको आप पढ़ सकते हो। और यहाँ आपको मिलते हैं सीएनजी गेज, टेम्परेचर, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन इसमें आपको मिलती रहेगी। और साथ ही इसमें आपको मिलता है गियर शिफ्ट एडवाइजर, जिसके सहायता से आप टाइम पर गियर डाल सको और बेहतर माइलेज आपको मिल सके। और ये बिल्कुल बेस वेरिएंट है, तो ना तो यहाँ पर आपको एसी मिलती है और ना ही म्यूजिक सिस्टम, लेकिन यहाँ पर आपको स्पीकर लगाने के लिए स्पेस मिल जाता है अगर आप लगाना चाहो तो। और ये चेक करो गाड़ी का पूरा डोर पैनल, यहाँ आपको मिलता है मैनुअली अप डाउन करने के लिए window lever, grab handle, door opener और नीचे दिया हुआ है सिंगल बोतल होल्डर, जिसमें आप एक लीटर की बोतल कैरी कर सकते हो, जो काफ़ी बढ़िया चीज़ है। और दोस्तों अगर आप गाड़ी में अकेले चलते हो तो यहाँ पर आप सो भी सकते हो, काफ़ी लंबी सीट है और बिल्कुल फ्लैट है, आप चेक कर सकते हो। और कुछ स्टेप्स यहाँ दिया हुआ है इसका हैंड ब्रेक, जिसको आप इस प्रकार से डाउन कर सकते हो। और दोस्तों बात करते हैं गाड़ी की गियर बॉक्स की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको टाटा का जीबीएस पैंसठ नंबर का गियर बॉक्स मिलता है, जो कि फुली सिंक्रोमेश गियर बॉक्स है और जिसमें आपको पांच फॉरवर्ड के लिए गियर मिलते हैं, एक रिवर्स के साथ में। और दोस्तों ये गियर लीवर पूरा डैशबोर्ड माउंट है, जिससे आपका केबिन में स्पेस काफ़ी बढ़िया रह जाता है। और साथ ही ये केबल शिफ्ट है, मतलब यहाँ पर पूरा केबल का मैकेनिज्म है, इससे आपका गियर लीवर बहुत ही स्मूथ होता है, बहुत ही ईजी शिफ्ट हो जाता है गियर। और यहाँ आपको मिलता है चार्जिंग पॉइंट, जिससे आप फोन वगैरह चार्ज कर सकते हो।
और पास ही आपको मिलता है लॉकेबल ग्लव बॉक्स, जिसमें आप कुछ भी सामान रख सकते हो इंपॉर्टेंट वगैरह, क्योंकि ये लॉक हैं। बाकी यहाँ आपको I R V M, roof light और सिंगल सनवाइजर देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों ये था कुछ गाड़ी का इंटीरियर, एक्सटीरियर और गाड़ी का Payload वगैरह। कैसा लगा आपको ये video Tata Intra V twenty C N G plus petrol का, कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताना। जब भी आपका सवाल हो, कुछ भी रह गया हो तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना। और दोस्तों कीमत की बात करें तो दोस्तों कीमत हर एक स्टेट में हर दिन हर महीने में ये चेंज होते रहती हैं, तो कीमत की परफेक्ट जानकारी के लिए अपने नज़दीकी डीलरशिप पर चेक करें। तो दोस्तों अब मैं आशा करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। आया हो तो प्लीज़ लाइक जरूर से कर देना। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको सभी प्रकार के commercial vehicle के Videos हमेशा देखने को मिलते रहते हैं। और दोस्तों चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका प्यार और सपोर्ट की मुझे बहुत ही ज़रूरत है और मैं भी अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रहा हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। और दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much for the watching the video.